सब बहनों से मैं पूछना चाहता हूँ कि ये शिवराज भैया ने कहा कि चुनाव पहले मेरे पास पैसे कम है तो मैं एक हजार दूंगा और चुनाव बाद तीन हजार दूंगा। अभी दस तारीख थी कल, तो उन्होंने डाले साढ़े बारह सौ, तो ये धोखा है कि नहीं है? दूसरा दूसरा चार सौ पचास रुपए के गैस सिलेंडर का बोला था, अभी तक नहीं दे रहे, धोखा है कि नहीं है? अच्छा तीसरा तीन हजार रुपया, तीन हजार रुपए देने चाहिए कि नहीं देने चाहिए बहनों को? इनने अगर इनने पहले वोट ले लिए बहनों के तीन हजार लेके, तो फिर इनने नहीं दे रहे तो धोखा है कि नहीं है? अच्छा ये बताओ, अगर शिवराज भैया तो अपनी पार्टी के खिलाफ बोल नहीं पाएगा, तो जीतू भैया बोले कि नहीं बोले? ये बात बहनों की लड़ाई लड़े कि नहीं लड़े? बस आप सब साथ देना लड़ाई में मेरा, ठीक है? धन्यवाद।
प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी कल अशोकनगर और गुना जिले के दौरे पर थे। गुना पहुंचकर उन्होंने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। साथ ही रास्ते में उन्हें लाडली बहना मिली। जीतू ने लाडली बहनाओं से मिलते हुए कहा कि मेरी प्यारी बहनों, चिंता नहीं करना, आपके अधिकारों की लड़ाई के लिए कांग्रेस परिवार का हर एक भाई सदैव तत्पर है। जीतू ने कहा कि भाजपा अपनी घोषणा पत्र को पूरी भूल चुकी है। पिछले सवा महीने में उसने एक भी घोषणा को पूरा नहीं किया है। बीते 10 जनवरी को लाडली बहनों के खाते में तीन हजार रुपये घोषणा पत्र के अनुसार डाले जाने थे, लेकिन केवल एक हजार दो सौ पचास रुपये ही डाले गए हैं। उसमें भी दो लाख बहनों को नियमों की आड़ में कम कर दिया है। गुना दौरे पर jitu patwari ने कहा कि भाजपा जिन घोषणाओं पर चुनाव जीती उन घोषणाओं को पूरा कराना हर कांग्रेस जन का दायित्व है। चाहे लाडली बहना को तीन हजार रुपये देने की बात हो, किसानों को तीन हजार एक सौ रू धान का समर्थन मूल्य देने की बात हो या चार सौ पचास रू में गैस सिलेंडर देने की बात हो, हम जनता के साथ न्याय कराने के लिए विपक्ष की भूमिका का निर्वहन कर जनता की लड़ाई सदन से सड़क तक पूरी ताकत के साथ करेंगे और लड़ेंगे। जीतू बोले, कांग्रेस पार्टी ने हमेशा संविधान का सम्मान किया है। हमने हमेशा कहा कि न्यायालय का जो भी फैसला होगा वो हमें भी मंजूर है और देश को भी मंजूर है। जब कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि मंदिर बनना चाहिए, तब कांग्रेस पार्टी के साथ साथ पूरे देश ने कहा कि मंदिर बनना चाहिए। कोर्ट के निर्णय को वादी एवं प्रतिवादी दोनों ने ही सामूहिक रूप से स्वीकार किया। आज इसी आधार पर मंदिर बन रहा है। चूंकि वर्तमान में देश में बीजेपी की सरकार है, इसलिए न्यायालय के आदेशों के पालन की प्रक्रिया बीजेपी द्वारा पूरी की जा रही है। कांग्रेस पार्टी की विचारधारा हर व्यक्ति को अपने धर्म का पालन करने, पूजन करने और जीवन शैली जीने की स्वतंत्रता देती है।
जीतू बोले, जिस तरह के चुनाव परिणाम आए उसका एहसास न तो कांग्रेस कार्यकर्ताओं को था, न जनता को और न ही मीडिया जगत को। उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार की अग्निवीर योजना सही नहीं है और लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की सरकार बनेगी तो वो इस योजना का समापन कर देंगे। इसी के साथ उन्होंने कहा कि कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना शुरू करनी चाहिए और कांग्रेस ने इसके लिए पहले से वादा किया है। जीतू ने सिंधिया पर भी जोरदार हमला बोलते हुए कहा कि 2018 का विधानसभा चुनाव कांग्रेस ने सामूहिक नेतृत्व में लड़ा था। सिंधिया कोई कांग्रेस का चेहरा नहीं थे। ये बात बिना वजह ही उड़ाई गई है। पटवारी ने कहा कि जैसे मैं पीसीसी अध्यक्ष हूं, लेकिन नेतृत्व सामूहिक है, उसी तरह से 2018 के विधानसभा चुनाव में भी था। सिंधिया के भरोसे या उनके चेहरे पर कांग्रेस ने तब चुनाव नहीं लड़ा था। jitu patwari के इस बयान के बाद एक बार फिर से सिंधिया की कांग्रेस में स्थिति को लेकर राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो सकती है। पटवारी ने कहा कि प्रदेश में जो भाजपा की सरकार चल रही है उसका रिमोट कंट्रोल केंद्र की मोदी सरकार के पास है। भाजपा सरकार जो वादे करती है उस पर अमल कभी नहीं करती। जब से प्रदेश में भाजपा की सरकार है, प्रदेश की जनता त्राहिमाम कर रही है। भ्रष्टाचार, बेरोजगारी और महंगाई ने जनता की कमर तो तोड़ी ही है, लेकिन किसानों और महिलाओं के सम्मान पर भी गहरी चोट दी है। इसलिए अब हम सभी मैं नहीं हम की भावना से मिलकर लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुट जाएं ताकि भाजपा को मुंहतोड़ जवाब दे सकें।